इंग्लिश में शब्द है आपका all together, तो इस उड़े में all together को हिंदी में क्या बोलते हैं और इंग्लिश में क्या थोर मतलब होता है, दोनों में जानेंगे, example से sentences में शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे, तो चलिए वीडिय को स्टार्ट करते हैं, क्या मतलब ह होता है all together का, देखें सब से परें तो चानेंगे, इंग्लिश parts of speech में altogether का मतलब होता है, कुल मिलाकर, पूरी तरह से, सब का सब सारा के सारा पूर्ण रूप से पूर्ण तया मतलब अल्टोगिदर इंग्लिश में इसके इस नौनिम्स आते हैं इन टोटल या इन टोटो आल थिंग्स कंसिडर्ट आउन दे होल, होली, इंटाइरली, कम्प्लीटली, फुली, टोटली, ठोली, एंट इस नौनिम्स आउन और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं और टुगिदर के चलिए example से sentences में समझते हैं ये शब्द को अची तरह से जिसे बोलेंगे आहम बोलचान में तो इस तरह से शब्द को प्रियोग करेंगे हम लोग के all together there were 40 people in the bus मतलब बस में कुल मिला करके 44 लोग सवार थे, दूसरा example है के all together, it was a great day at the party, मतलब कुल मिला करके पार्टी में ये बहुत अच्छा दिन था, तो all together का मतलब कुल मिला करके including all, मतलब सहरे चीज़ का सारांश, मतलब summary of all, ठीक है दूसरा आपने all together शब्द को हिंदी और इंग्लिश में example के साथ मैं अच्छी तरह से समझ लिया है, thanks for watching, educate desk